नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आप सभी अब तक करेले के फायदों के बारे में बहुत सारे वॉइस ओवर या वीडियोज देखे होंगे और सुने होंगे, लेकिन हम आपको फ़ायदे के साथ साथ इसके नुकसान को भी बताते हैं ताकि जिनके लिए फ़ायदा होता है वो इसका सही इस्तेमाल कर पाएँ और जिनको इससे लॉस हो सकता है वो इसके इस्तेमाल से बचें। यानी कि हमारा मोटिव होता है आप हर कंडीशन में स्वस्थ रहें। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं करेले के फ़ायदे और नुकसान के संबंध में। करेला अपने स्वास्थ्य लाभ के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है और शायद यही वजह है कि कड़वा स्वाद होने के बावजूद यह लोगों को अति प्रिय है। करेला जो कि एक सब्जी और औषधि दोनों ही है, protein, carbohydrate, calcium, iron, phosphorus, magnesium, manganese, folate, vitamin A, vitamin C और कई विटामिन बी का एक प्रचुर स्रोत है। इसमें आहार फाइबर भी अच्छी मात्रा में शामिल है और इसमें कैलोरी भी कम होती है। यह लिनोलेनिक एसिड एक आवश्यक ओमेगा सिक्स फैटी एसिड होता है ये, और ओलिक एसिड यानी कि एक असंतृप्त वसा का भी एक अच्छा स्रोत है। आप करेले की सब्जी भी खा सकते हैं या फिर इसके जूस का सेवन कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले जानते हैं करेले से होने वाले फायदों के बारे में। करेले के फायदे आपको सबसे ज़्यादा जो जो कि नॉर्मली सभी लोग जानते हैं, गांव पर दादी नानी भी कहती आ रही हैं कि करेला डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है। जी हाँ, करेले का यह स्वास्थ्य लाभ विश्व भर में प्रचलित है। यह रक्त में शर्करा के स्तर को प्रभावित कर उसे कम करने में सहायता करता है। इसके अलावा इसमें चरंती, विसिने और पॉलीपेप्टाइड पी नामक तीन सक्रिय मधुमेह विरोधी यौगिक भी मौजूद हैं। यह पैंक्रियास के इंसुलिन उत्पादन को उत्तेजित करता है और इंसुलिन प्रतिरोध से भी बचाव करता है। इसकी यह खूबी इसे टाइप वन एवं टाइप टू दोनों ही प्रकार के मधुमेह रोगियों के लिए फायदेमंद बना देती है। रक्त शर्करा को कम करने के लिए रोजाना सुबह खाली पेट आधा या एक कप करेले का जूस अवश्य पिएं आप, आपको लाभ होगा। आपको रोजाना दिन में एक बार करेले से बनी हुई एक खाद्य सामग्री जरूर खानी चाहिए अगर आप मधुमेह से पीड़ित हैं तो। करेले के लाभ में से एक है यह रक्त को साफ रखता है, शुद्ध रखता है। करेला शरीर में एक प्राकृतिक रक्त शोधक के रूप में कार्य करता है और रक्त को स्वच्छ रखने में सहायक है। अशुद्ध रक्त लगातार सिरदर्द, एलर्जी, थकान और कमजोर प्रतिरोधक क्षमता जैसे लक्षण पैदा कर सकता है। करेला रक्त को साफ एवं डिटॉक्सिफाई करने में मदद करता है। यह रक्त विकारों के उपचार में मदद करता है। त्वचा को मुहासे, सोरायसिस और एक्जिमा जैसी समस्याओं से भी मुक्त कराता है। इसके अलावा करेले के जूस के फायदे में से एक है कि ये लीवर के लिए स्वास्थ्यवर्धक होता है। जी हाँ, करेले में हिपेटिक गुण पाए जाते हैं जो लीवर के लिए अत्यंत स्वास्थ्यवर्धक होते हैं। यह लीवर के कार्यशीलता में सुधार लाता है और रक्त को स्वच्छ करने में मदद करता है। यह लीवर में से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में भी सक्षम है। लीवर के सुचारू रूप से कार्य करने पर मोटापा, हृदय रोग, क्रोनिक थकान, सिरदर्द, पाचन समस्याओं, पीलिया एवं अन्य कई रोगों के होने का खतरा कम हो जाता है। लीवर को स्वस्थ रखने के लिए दिन में कम से कम एक बार एक कप करेले का जूस अवश्य पीना चाहिए। इसके साथ साथ करेला कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है। जी हाँ, यह औषधीय सब्जी आपके शरीर में उपस्थित हानिकारक कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी सहायक है। इसका श्रेय इसमें निहित उत्तम फाइटोन्यूट्रिएंट्स एवं एंटीऑक्सीडेंट्स को जाता है। इससे दिल के दौरे, हृदय रोग एवं स्ट्रोक का खतरा कम हो जाता है। हृदय स्वास्थ्य में वृद्धि लाने के लिए एवं कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए करेले को अपने दैनिक आहार में आप शामिल करें। इसके साथ साथ करेला आपके इम्यूनिटी सिस्टम को भी मजबूत बनाता है। नियमित रूप से करेले का सेवन करने से आपका इम्यून सिस्टम सशक्त और प्रभावी बन जाता है और शरीर को बीमारियों से लड़ने की अमित क्षमता प्रदान करता है। यह इम्यून सिस्टम को फ्री रेडिकल क्षति से भी बचाता है। अपने इम्यून सिस्टम की शक्ति को बढ़ावा देने के लिए करेले का प्रयोग आप कैसे करेंगे ये जानिए। करेले को अपने दैनिक आहार में शामिल करें और गंभीर बीमारियों से शरीर का संरक्षण करें। आप रोजाना एक से दो कप करेले की चाय भी पी सकते हैं। करेले की चाय बनाने के लिए एक कप गर्म पानी में चार से पाँच करेले के टुकड़े भींगने के लिए छोड़ दीजिए। पाँच मिनट बाद प्राप्त चाय का सेवन आप कर सकते हैं, ये आपके लिए लाभकारी होगा। इसके साथ साथ इसमें कैंसर रोधी गुण भी मौजूद होते हैं। जी हाँ, करेले में निहित एंटीऑक्सीडेंट गुण शरीर की फ्री रेडिकल क्षति में सुरक्षा करता है। करेले का सेवन करने से ग्रीवा, प्रोस्टेट, ब्रेस्ट कैंसर से बचा जा सकता है। एक शोध के अनुसार करेला ट्यूमर के विकास पर भी रोक लगाता है। कैंसर से बचाव करने के लिए करेले को अपने दैनिक आहार में शामिल करें या फिर इसके जूस का सेवन रोजाना नियमित रूप से करें। करेले के बीज के फायदे आपको वजन घटाने में भी दिख जाएंगे।
करेला फाइटोन्यूट्रिएंट्स एवं एंटीऑक्सीडेंट का एक बहुत ही प्रचुर स्रोत है, जो वजन घटाने में सहायक है। यह कार्बोहाइड्रेट्स के उपापचय को उत्तेजित कर शरीर में एकत्रित वसा की मात्रा को कम करता है। इसके अलावा यह फाइबर का भी एक अच्छा स्रोत है और इसमें कैलोरीज भी कम होती है। पोषण के जर्नल में प्रकाशित एक 2012 के अध्ययन के मुताबिक करेले के बीज का तेल शरीर में वसा संचय को कम करने में प्रभावी है। तो जल्दी से करेले को अपने दैनिक आहार में शामिल करें और अपने वजन में आप सुधार लाएं। इसके साथ साथ ये आंतों में जमा कीड़ों को मारता है। जी हाँ, करेले में अंथेलमिंटिक यौगिक पाए जाते हैं जो आंत में हानिकारक कीड़ों का नाश करते हैं। यह न केवल उन परजीवी का अंत करता है, अपितु साथ ही उनके मरणोपरांत आंत में बचे विषाक्त पदार्थों से भी छुटकारा दिलाता है। आंत को हानि पहुंचा रहे कीड़ों को मारने के लिए करेले का प्रयोग। एक सप्ताह तक रोजाना सुबह खाली पेट आधा कप करेले का जूस पिएं। इसके अलावा आप करेले के बीज का भी सेवन कर सकते हैं। पाँच से दस सूखे करेले के बीजों को क्रश करके आप इन्हें थोड़े से घी में तल लें। इन बीजों का सेवन एक सप्ताह के लिए रोजाना दिन में दो बार करें, आपको लाभ होगा। इसके अलावा करेला का रस आपको हैंगओवर से भी राहत दिलाता है। यदि आप शराब पीने की अगली सुबह होने वाले हैंगओवर से परेशान हैं तो करेले के पास आपकी इस समस्या का भी समाधान है। इसमें एंटी इंटॉक्सिकेशन गुण पाए जाते हैं जो शरीर से विषाक्त पदार्थों को निकास द्वार तो दिखाता ही है, परंतु साथ ही में शराब द्वारा लीवर को पहुंचने वाली क्षति से भी बचाव करता है। हैंगओवर को कम करने के लिए आधा कप करेले का जूस आपको पीना चाहिए। करेले का सेवन करना एक पंथ दो काज के समान है। यह हैंगओवर से तो छुटकारा दिलाता ही है, परंतु साथ ही में यह आपकी शराब पीने की लत को भी कम कर देता है। शराब पीने की लत से छुटकारा पाने के लिए रोजाना सुबह कुछ महीनों के लिए एक ग्लास छाछ में तीन चम्मच करेले का रस मिलाकर खाली पेट में पिएं। आपको खुद ब खुद दिखने लगेगा कि आप शराब की लत को छोड़ते जा रहे हैं। इसके अलावा करेले के पत्तों का रस बवासीर को ठीक करता है। करेले में निहित उत्तम एंटी इन्फ्लेमेटरी एवं ऑक्सीडेंट गुण इसे बवासीर के लिए एक उत्तम आहार बनाते हैं। इसमें अच्छी मात्रा में फाइबर भी पाया जाता है जो मल त्याग क्रिया को नियमित एवं सरल बना देता है। करेला इस वजह से बवासीर एवं बार बार होने वाली कब्ज दोनों से छुटकारा दिलाने में सक्षम है।
बवासीर से राहत पाने के लिए करेले का प्रयोग। दो से तीन चम्मच करेले के पत्ते के रस में एक गिलास छाछ मिलाएं। इस घोल को रोजाना सुबह एक माह के लिए खाली पेट में पिएं, आपको लाभ होगा। दर्द, जलन एवं सूजन से राहत पाने के लिए एवं ब्लीडिंग को कम करने के लिए करेले के जड़ का पेस्ट बाहरी बवासीर पर आप लगाएं, आपको लाभ होगा। इसके साथ साथ ये तो हमने आपको बताया कि करेले के फायदे क्या-क्या हैं। अब आइए जानते हैं इसके नुकसान क्या-क्या हो सकते हैं आप अगर ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो। करेला खरीदते समय ताज़ा और गहरा हरा करेला ही चुनें। जिन करेलों पर पीले या नारंगी रंग के धब्बे हों या फिर नरम स्थान हो, उन्हें खरीदने से आपको बचना चाहिए। हमेशा करेले की सब्जी या फिर इसका जूस बनाने से पहले करेले को अच्छी तरह से ठंडे पानी से धो लेना चाहिए। करेले की कड़वाहट को कम करने के लिए 10 मिनट के लिए नमक के पानी में करेले के टुकड़े भींगने के लिए छोड़ देना चाहिए और फिर खाना पकाने के लिए इसका इस्तेमाल कीजिए। करेले के जूस के स्वाद में सुधार करने के लिए आप इसमें शहद या गाजर या फिर सेब का रस मिला सकते हैं। एक दिन में अधिक से अधिक दो या तीन करेला ही उपयोग करना चाहिए। इससे अधिक सेवन करने से पेट में हल्का दर्द या दस्त हो सकता है। गर्भवती महिलाओं को बहुत ज़्यादा करेला खाने से बचना चाहिए क्योंकि यह समय से पहले ही शिशु जन्म का कारण बन सकता है। चलिए, ये तो हमने आपको फ़ायदे और लॉस बता दिए, लेकिन ये भी जानना बेहद ज़रूरी है कि करेले का जूस आप कैसे बनाएंगे। यानी कि आइए हम आपको बताते हैं कि इसकी विधि क्या होगी। सबसे पहले मध्यम आकार के एक से दो करेले अच्छी तरह से ठंडे पानी से धो लीजिए। एक चाकू की मदद से करेले को लंबे वाली ओर से दो बराबर हिस्सों में काट लीजिए। फिर उसमें से करेले के बीज एवं सफ़ेद गुद्दा निकाल लीजिए। बची हुई हरी परत को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिए। इन टुकड़ों को 20 से 30 मिनट के लिए एक गिलास पानी में फूलने के लिए छोड़ दीजिए। फूलने के पश्चात इन करेले के टुकड़ों को पानी सहित मिक्सी में पीस लीजिए। प्राप्त जूस में से ठोस पदार्थ हटाने के लिए इसे छलनी से छान लीजिए। इसमें स्वाद के लिए शहद, काली मिर्च पाउडर, नींबू का रस या अदरक का रस मिला लीजिए। इस प्रकार से आपका करेले का जूस जो है तैयार हो जाएगा और आपको जो भी फ़ायदे हमने अभी ऊपर बताए, इन फ़ायदों को आप इसके सहारे उठा सकते हैं। तो देखा दोस्तों, आप सभी ने आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए थी करेले के फ़ायदे और नुकसान से जुड़ी हुई। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।